हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, HTET exam क्या दोबारा होने वाला है उसी को लेकर के इस वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि कुछ कुछ अच्छी न्यूज़ आप सभी के लिए है। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बता देता हूं कि मामला क्या है। आप सभी जानते हैं HTET Exam जो Out of Syllabus पूछा गया था और उसमें भी मेनली हम बात करें तो हिंदी का जो सेक्शन था वो कम्प्लीटली Out of Syllabus पूछा गया था। तो उसी को लेकर के कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि ग्रेस नंबर मिलने चाहिए 20 से 30 नंबर, और कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि एग्ज़ाम दोबारा होना चाहिए क्योंकि Out of Syllabus पूछा गया था। उसी को लेकर के दोस्तों जो सबसे अच्छी बात है अभी तक आपके सामने जो मैं बता रहा हूँ वो ये है कि मैंने आपको बोला था कि कुछ स्टूडेंट्स मिल करके बोर्ड के चैयरमेन को अगर ज्ञापन सौंप देते हैं जिसमें वो अपना क्वेश्चन पेपर वगैरह दिखा सकते हैं कि हाँ हाँ ये ये जो क्वेश्चन Out of Syllabus आए हैं, तो स्टूडेंट्स ने वैसा ही किया है। कुछ स्टूडेंट्स ने मिलकर जो है चैयरमेन को ज्ञापन यहाँ पर सौंप दिया है। उससे फ़ायदा क्या होगा दोस्तों, और उससे फ़ायदा ये हो सकता है दोस्तों वो एक बार उन सभी चीज़ों को डिस्कशन करेंगे, उन तक एक बार बात पहुँच जाएगी। और दूसरा, उन्होंने जवाब भी कुछ ऐसा ही दिया है। उन्होंने बोला है कि ठीक है, आपका ज्ञापन जो भी आपने बातें लिखी है वो हमको मिल चुकी है, हम जो है इस बात को डिस्कस करके कोई भी फैसला लेना होगा वो ले लेंगे, और अगर इसके अंदर जो बोली गई बातें वो सारी ठीक होगी तो हम ज़रूर इसके ऊपर जो है गौर करेंगे, नहीं तो आपका रिजल्ट जो है वो तय समय पर जारी कर दिया जाएगा। बाकी दोस्तों उन्होंने ज़्यादा बातें नहीं की, दो तीन बातें बोल करके चले गए। साथ में दोस्तों एक और अच्छी न्यूज़ क्या है, एक स्टूडेंट्स ने 20 क्वेश्चनों पर ऑब्जेक्शन लगा दिया है और उनकी एक्सप्लेनेशन क्या दी है उसने, उसने एक्सप्लेनेशन दी है कि ये क्वेश्चन हमारा Out of Syllabus है, ये जो सिलेबस मेंशन किया गया था उसमें से नहीं है। तो दोस्तों अगर इन 20 क्वेश्चनों पर भी ग्रेस मार्क्स मिल जाती है, क्योंकि उसने प्रूफ भी दिखा दिया है कि ये क्वेश्चन जो सिलेबस मेंशन था उसमें से नहीं है, ये यहाँ से पूछा गया है, तो दोस्तों उन 20 क्वेश्चनों पर भी आपको ग्रेस मार्क्स मिलने के चांसेज हैं। अब क्या होता है दोस्तों ये तो अब बोर्ड ही बताएगा, बोर्ड के चैयरमेन ही फैसला लेंगे। लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है अगर चैयरमेन मीटिंग बुला करके अच्छे से बात करता है और अच्छे से रिव्यू करता है क्वेश्चन पेपर का, तो आपका एग्ज़ाम दोबारा भी लिया जा सकता है। बाकी दोस्तों आपका क्या मानना है नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। साथ में एक और न्यूज़ मैं बताता हूं दोस्तों, जो हम सभी ने मिलकर के ट्वीट किए थे कि HTET का एग्ज़ाम दोबारा होना चाहिए और या फिर कैंसिल होना चाहिए दोस्तों, या फिर ग्रेस मार्क्स मिलने चाहिए, तो वो भी ट्वीट जो है हमारे अच्छे खासे ट्रेंडिंग पर आए हुए हैं। आप ट्विटर सेक्शन में जाकर एक बार चेक भी कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।